हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं I am also a verified educator at Unacademy. तो आप मुझे वहाँ पे भी Follow कर सकते हैं। वहाँ पे आपको Follow करने के लिए सबसे पहले Unacademy लर्निंग ऐप आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके बाद आप वहाँ पे सर्च करेंगे हेमंत मिश्रा तो आपको मुझे मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी और आप वहाँ पे मुझे Follow कर सकते हैं। अगर आप SSC और Railway की तैयारी करते हैं तो आप मुझे वहाँ पे ज़रूर Follow करें। आप वहाँ पे देखेंगे बहुत सारे कोर्स कवर है, करीब करीब सभी प्रीवियस ईयर सब्जेक्ट पूरा कवर है।
स्वागत है दोस्तों आपका। चलिए हम हाँ, कल यही question हमने ख़त्म किए थे और यहीं से आज हम स्टार्ट करेंगे। और दोस्तों बस आपसे यही कहना चाहूँगा, अगर आप videos देखते हैं तो प्लीज़ लाइक किया करिए, क्योंकि कोई भी एजुकेटर होता है, every educator wish to get a like from their learners like me. मतलब मैं भी विश करता हूँ और भी जितने भी यूट्यूबर्स को आप देखते होंगे वो इच्छा रखते हैं कि आप उन्हें लाइक करें ताकि एक तरीके का प्रोत्साहन मिले, एक तरीके का इनकरेजमेंट मिले। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो कल बहुत सारे लोगों ने सही आंसर दिया था कि हाल ही में कौन सा राज्य अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट की मेज़बानी करेगा। सिक्किम, असम, पंजाब, त्रिपुरा, ये चार ऑप्शन हमने दिए थे, जिसमें सारे लोगों ने सही आंसर दिया है त्रिपुरा करेगा, जिसमें मोहम्मद इजराइल हैं, अभय हैं, उसके अलावा कल्याण हैं, बजरंगी हैं, अक्सी राणा हैं, उसके अलावा प्रेमात हैं, रघुराज जी हैं, हमेशा आंसर देते हैं। ठीक है, उसके अलावा अंजना मौर्य ने पूछा कितने लोगों का नाम बताएंगे सर, जितने लोगों का हो सकता है हम कोशिश करेंगे, क्योंकि एक तरीके का एक अच्छा लगता है, प्रोत्साहन सबको अच्छा लगता है। ठीक है, इसके बाद वीडियो आप चाहें तो उसको आगे भी कर सकते हैं, भगा सकते हैं। ठीक है, तो बहुत लोगों का आंसर प्रवीण का था, अभय का था, गोविंद का था, शक्ति का था, देवकी थी उनका था, बसर खान थे, दीपक कुमार थे, अवनीश सिंह थे, उसके अलावा बहुत सारे लोग थे। सीमा जायसवाल जी हैं, उनका आंसर सही था, उन्होंने काफ़ी अच्छे से दिया था। सरदार सिंह थे, दिव्या रानी थी, राम रतन थे और शोभना सरकार थी। ठीक है, शोभन सरकार थे। इतने लोगों ने सही आंसर दिया था, तो त्रिपुरा सही आंसर था। आज हम बाकी ऑप्शंस के बारे में बात कर लें तो सबसे पहले जैसे ही आपने त्रिपुरा बोला, आपको सारे लोगों को पता होगा कि विप्लव कुमार देव वहाँ के सीएम हैं। विप्लव कुमार देव क्या हैं, वहाँ के सीएम हैं। और कप्तान सिंह सोलंकी, ध्यान रखिएगा, कप्तान सिंह सोलंकी आपके त्रिपुरा के क्या हैं, तो त्रिपुरा के राज्यपाल हैं। इंपॉर्टेंट टर्म है, पूछा जा सकता है। और यहीं पे जो सातवां अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट है, यानी जो आपका जिसकी मेज़बानी करी है त्रिपुरा ने, और जिसमें 18 देशों के लगभग 60 प्रतिभागी, ध्यान रखिएगा 18 देशों के लगभग 60 से अधिक प्रतिभागी जो होंगे, जो टूर ऑपरेटर होंगे, वो हिस्सा लेंगे। ठीक है, जो कि आपका त्रिपुरा में हुआ। और सिक्किम पे भी हमने आपको बताया था कि एक question बनता है कि सिक्किम के आपके जो वहाँ के जो ब्रांड एम्बेसडर है सिक्किम के, वो कौन बनाए गए हैं, तो वो बनाए गए हैं आपके A R Rahman. Important fact है जो आपको पूछा जा सकता है। उसके अलावा सिक्किम की बात कर लें कि सिक्किम के सीएम कौन है, सिक्किम के राज्यपाल कौन है, तो सारे लोगों को पता होना चाहिए कि जो सिक्किम के सीएम है वो कौन है, तो पवन चामलिंग। ध्यान रखिएगा, पवन चामलिंग सिक्किम के आपके सीएम हैं। और पी जो वहाँ के राज्यपाल हैं सिक्किम के वो कौन है, तो श्री गंगा प्रसाद, ये सिक्किम के हो गए। उसके अलावा एक ऑप्शन आपका असम, असम भी IMPORTANT है, यहाँ से हिमा दास, और हिमा दास को हाल ही में youth brand ambassador, youth ambassador बनाया गया यूनिसेफ का, तो ये भी IMPORTANT है। और वो कौन है, तो जगदीश, जगदीश मुखी वहाँ के राज्यपाल हैं और सर्बानंद सोनोवाल वहाँ के सीएम हैं। जैसे मुझे याद है वैसे आपको भी याद हो जाएगा, बस ऐसे रेगुलर आप पढ़ते रहेंगे तब, ठीक है। और पंजाब के कैप्टन अमरिंदर सिंह और वहाँ के जो राज्यपाल है वो कौन है, तो वीपी सिंह बदनौर। और ऑप्शन डी आपका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट question पे चलते हैं। नेक्स्ट question है दोस्तों कि हाल ही में प्राकृतिक चिकित्सा दिवस कब मनाया गया। ये IMPORTANT टर्म है कि हाल ही में प्राकृतिक चिकित्सा दिवस कब मनाया गया। अट्ठारह को मनाया गया, उन्नीस को मनाया गया, पाँच नवंबर को मनाया गया, या फिर ग्यारह नवंबर को मनाया गया। तो, तो मैंने तो सारे ही ऑप्शंस आपको पहले भी बता रखे हैं, तो देख लेते हैं। तो हाल ही में प्राकृतिक चिकित्सा दिवस कब कब मनाया गया, तो वो मनाया गया आपका 18 नवंबर को, ठीक है। 18 नवंबर को हम प्राकृतिक चिकित्सा दिवस मनाते हैं, जिसको मनाया किसने, तो आयुष मंत्रालय। और आयुष मंत्रालय के बारे में हमने आपको बार बार बोला है कि आयुष मंत्रालय किसके पास है, तो श्रीपद यसो नाइक। ध्यान रखिएगा, जो हमारे आयुष मंत्री हैं वो कौन है, तो श्रीपद यसो नाइक हैं। आयुष का मतलब होता है आपका जीवन, लाइफ, ठीक है। और ये जो आयुष टर्म है ना, ये फुल फॉर्म इसका IMPORTANT आपको पूछा जाता है। तो ए से आपका आयुर्वेद हो गया, यू से आपका हो गया योगा एंड नेचुरोपैथी, जो कि आपका नेचुरोपैथी डे भी है, और यू से आपका हो गया यूनानी, ठीक है। वाई से आपका योगा नेचुरोपैथी था, यू से आपका यूनानी हो गया, एच एस से सिंध हो गया, और एच से क्या हो गया, तो होम्योपैथी हो गया। और 18 नवंबर को हम सेलिब्रेट करते हैं प्राकृतिक चिकित्सा दिवस, जिसको आयुष मंत्रालय ने मनाया है। और पाँच नवंबर को हमने क्या सेलिब्रेट किया था, तो हमने सेलिब्रेट किया था आयुर्वेद दिवस। इसको भी किसने मनाया था, तो हमारे जो आयुष मंत्रालय है उसी ने मनाया था। नाइनटीन नवंबर आपको IMPORTANT है, वर्ल्ड टॉयलेट डे, यानी अंतर्राष्ट्रीय शौचालय दिवस मनाया गया था। इस बार इस बार की थीम क्या थी, व्हेन नेचर कॉल्स। जैसे ही मैं question बोलूँ अगर आपको आंसर आता है तो बिल्कुल आप अपने मन में बोल दें ताकि रिपीट हो जाए। और ग्यारह नवंबर सारे लोगों को पता होगा, हम अपना नेशनल एजुकेशन डे मनाते हैं, यानी राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाते हैं, अबुल कलाम आज़ाद जी जो हैं उन्हीं के स्मरण में, ठीक है। तो सारे ऑप्शंस क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, हाल ही में बच्चों के लिए थिएटर उत्सव जश्न जश्न बचपन, ध्यान रखिएगा जश्न बचपन कहाँ शुरू किया गया, ये IMPORTANT है कि हाल ही में बच्चों के लिए जो थिएटर उत्सव जश्न बचपन कहाँ पे शुरू किया गया। तो ऑप्शंस यहाँ पे भी आपके पास चार हैं, मुंबई है, नई दिल्ली है, बैंगलोर है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो सही ऑप्शन दोस्तों वो है आपका ऑप्शन बी नई दिल्ली। ध्यान रखिएगा नई दिल्ली में जो थिएटर है जश्न उत्सव, इसका चौदहवां संस्करण स्टार्ट किया गया है, जिसमें बच्चों को प्रोत्साहित करने के लिए, डिजिटली जोड़ने के लिए इसमें एनएसडी, ध्यान रखिएगा नेशनल स्कूल ड्रामा ने जो बच्चों को डिजिटली इसमें बस इंडिया के नहीं बल्कि आपके श्रीलंका के, इंडोनेशिया के, यहाँ के बच्चे भी पार्टिसिपेट करेंगे। तो ध्यान रखिएगा कि हाल ही में बच्चों के लिए थिएटर उत्सव उत्सव है उसको कहाँ पे उसका चौदहवां संस्करण आयोजित किया गया है? तो वो आयोजित किया गया है आपका नई दिल्ली में, जिसको, जिसमें स्विट्जरलैंड, श्रीलंका, इंडोनेशिया के बच्चे जो हैं वो प्रदर्शन करेंगे, वो अपनी मूवीज़ जो भी वो एक्ट करते हैं उसको प्रदर्शन करेंगे। उसके अलावा नेशनल स्कूल ड्रामा और theatre in education TI company द्वारा ये आयोजित किया जा रहा है। तो IMPORTANT है, आपको पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। इसमें हमने आपको ये भी बताया श्रीलंका, स्विट्जरलैंड और इंडोनेशिया के समेत कई देश हैं जो वहाँ के बच्चे भी परफॉर्म करने वाले हैं। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, हाल ही में इंटरपोल का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, हाल ही में इंटरपोल का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो ऑप्शंस आपके पास आ रहे हैं एमानुअल मैक्रो को, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को, अलेक्जेंडर प्रकोपचुक को, या फिर किम जोंग उन येंग को। ठीक है, तो जो सही ऑप्शन है वो है आपके कौन से? तो ऑप्शन डी ध्यान रखिएगा, ऑप्शन डी जो है वो आपके करेक्ट ऑप्शन है। किम जोंग उन को इंटरपोल का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ये भी IMPORTANT टर्म है कि किम जोंग उन को क्या नियुक्त किया गया, क्या नियुक्त किया गया है, तो इनको इंटरपोल का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, जो कि IMPORTANT है। ठीक है, और बाकी इमैनुअल मैक्रो की बात करें दोस्तों तो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं, आपको पता होना चाहिए। इन्हीं को वो जो अवार्ड मिला था जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को मिला था चैंपियंस ऑफ द अर्थ, तो इन्हीं के साथ मिला था, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग आपको पता है ये बायो के टर्म है, ऐसे नाम इसमें दिया गया है, पेनिसिलिन की खोज करी थी। ये ऑप्शन में ऐसे बैठ नहीं रहे हैं, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि पेनिसिलिन की खोज करी थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। और अलेक्जेंडर प्रोकोपचुक को हरा के, यानी इस दौड़ में दोनों लोग शामिल थे, अलेक्जेंडर प्रकोपचुक और किम जोंग उन, लेकिन जिसको जीत मिली है वो किसको मिली है? तो इंटरपोल का जो नया अध्यक्ष चुना गया है वो चुना गया है किम जोंग यून को। और यहाँ की एक चीज़ और पूछ सकती है आपको कि इंटरपोल का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो वो फ्रांस के लियोन में, ध्यान रखिएगा फ्रांस के लियोन शहर में इंटरपोल का हेडक्वार्टर है। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, हाल ही में यूनिसेफ का सबसे युवा गुडविल एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? ये भी IMPORTANT है, हाल ही में यूनिसेफ का सबसे युवा गुडविल एम्बेसडर किसे नामित किया गया है? तो ऑप्शंस आपके पास आ रहे हैं प्रियंका चोपड़ा, हिमा दास, मिला, मिली बॉबी ब्राउन या फिर हेनरीटा। तो जो सही ऑप्शन है वो है आपकी ऑप्शन सी, ध्यान रखिएगा। है, जो मिली बॉबी ब्राउन है, जो कि नेटफ्लिक्स पे एक सीरीज़ आती है स्ट्रेंजर थिंग्स, उसकी काफ़ी पॉपुलर एक्टर है मिली बॉबी ब्राउन, और ये चौदह वर्षीय हैं और ये चौदह वर्षीय में यूनिसेफ के सबसे युवा गुडविल राजदूत हैं। ध्यान रखिएगा, सबसे युवा गुडविल एम्बेसडर हैं आपकी मिली बॉबी ब्राउन। तो IMPORTANT आपको पूछा जा सकता है, नाम ध्यान रखिएगा मिली बॉबी ब्राउन। अगर आपको पूछ देता है कि नेटफ्लिक्स की कौन सी सीरीज करती हैं तो स्ट्रेंजर थिंग्स करती हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपको घुमा घुमा के आपके पूछे जा रहे हैं। तो अभी हाल ही में जो हमारा वर्ल्ड जो चिल्ड्रंस डे था उसी, उसी डे पे इनको चौदह वर्षीय जो आपकी मिली बॉबी ब्राउन है उनको यूनिसेफ का सबसे युवा गुडविल जो एम्बेसडर है वो बनाया गया। और बाकी ऑप्शंस के बारे में बात करें तो ये चारों भी IMPORTANT हैं। तो ग्लोबली कौन है यूनिसेफ के ब्रांड एम्बेसडर, तो वो है प्रियंका चोपड़ा। ग्लोबली कौन है यूनिसेफ के ब्रांड एम्बेसडर, तो वो है प्रियंका चोपड़ा। और इनको यूथ एम्बेसडर बनाया गया है हिमा दास को यूथ राजदूत बनाया गया है यूनिसेफ के द्वारा। और यूनिसेफ के फुल फॉर्म भी हमने आपको बनाई थी, बताई थी, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड। ध्यान रखिएगा, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, तो वो है आपका न्यूयॉर्क में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो वो न्यूयॉर्क में है। तो तीनों ऑप्शंस क्लियर हो गए ऊपर के, प्रियंका चोपड़ा ग्लोबली यूनिसेफ के brand ambassador, Hima Das youth ambassador हैं, ब्रांड यूथ एम्बेसडर हैं यूनिसेफ की। उसके अलावा मिली बॉबी ब्राउन आपका जो question है युवा गुडविल एम्बेसडर, और हेनरीटा जो है वो कार्यकारिणी अध्यक्ष हैं आपकी यूनिसेफ की। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, तो वो है आपका न्यूयॉर्क में। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, हाल ही में आईसीसी क्रिकेट ने बेहतर अनुभव के लिए किसके साथ साझेदारी की है, तो ये भी IMPORTANT है। फेसबुक के साथ करी है, अमेजॉन के साथ करी है, ड्रीम इलेवन के साथ करी है, या फिर गूगल के साथ करी है। तो जो सही ऑप्शन दोस्तों वो है आपके ऑप्शन डी गूगल। ध्यान रखिएगा, अभी आप सारे लोगों को पता होगा कि आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप चल रहा है, तो इसमें जो गूगल के सीईओ हैं यानी डेविड सॉरी आईसीसी के जो सीईओ हैं डेविड रिचर्डसन, उन्होंने गूगल के साथ साझेदारी की है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये खेल, ये जो गेम का आनंद है वो पहुंचाया जा सके। ध्यान रखिएगा, आईसीसी जो महिला टी ट्वेंटी विश्व कप हो रहा है वो कोई कहीं भी, भी बैठ के अपने परिवार के साथ देख सके, इस वजह से आईसीसी ने गूगल के साथ साझेदारी की है। और आईसीसी के सीईओ कौन है, तो वो हैं डेविड रिचर्डसन। और इसके अध्यक्ष कौन है, तो वो हैं शशांक मनोहर। आईसीसी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, तो वो है दुबई में। और गूगल के सीईओ कौन है, तो सुंदर पिचाई, IMPORTANT नाम है, सुंदर पिचाई आपके गूगल के सीईओ हैं। उसके अलावा ड्रीम इलेवन IMPORTANT है, जिसके जो ब्रांड एम्बेसडर है वो महेंद्र सिंह धोनी है, तो ये IMPORTANT टर्म आपको पूछा जा सकता है। ठीक है, और question आपका क्या था कि आईसीसी ने क्रिकेट के बेहतर अनुभव के लिए किसके साथ साझेदारी की है, तो वो साझेदारी की है ऑप्शन डी गूगल के साथ। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट दोस्तों कि हाल ही में इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार किसने जीता, ये IMPORTANT है कि हाल ही में इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार किसने जीता, नीति आयोग ने जीता, सीबीआई ने जीता, ईडी ने जीता या फिर सीएसई ने जीता। ठीक है, तो जो सही ऑप्शन है वो है आपके ऑप्शन डी सीएसई। ध्यान रखिएगा, centre for science and environment, CSE का फुल फॉर्म मैंने आपको बता दिया, centre for science and environment आपका IMPORTANT है, आपको पूछा जा सकता है, centre for science and environment, ये सीएसई का फुल फॉर्म है। और इसी ने ही इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार जीता है। ध्यान रखिएगा, IMPORTANT टर्म है, आपको जो पूछा जा सकता है। और इससे पहले दोस्तों 2017 में जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह ने 2017 का जीता था, जिनको अभी हाल ही में मिला है। ठीक है, 2017 का भी उनको हाल ही में मिला। और ये इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार करती क्या है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय शांति हुआ, निस्त्रीकरण हुआ और विकास को बढ़ावा देने वाले प्रयासों को ये सम्मानित करती है, जिसमें इस बार सीएसई को मिला है। इससे पहले 2017 में मनमोहन सिंह जी को मिला था, जो कि हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे उनको। ठीक है, और नीति आयोग से बहुत ज़्यादा question आपके बनते हैं, हमने आपको पहले भी बता रखा है, फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, national institution for transforming India. उसके अलावा योजना आयोग का क्या है कि नया नाम है, और इसकी जो स्थापना कब हुई थी नीति आयोग की? तो ये टर्म IMPORTANT और आपके Railway के EXAM में पूछा भी गया है कि नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी, तो ध्यान रखिएगा 1 जनवरी 2015, ठीक है, 1 जनवरी 2015 को इसको योजना आयोग से नीति आयोग कर दिया गया। तो IMPORTANT टर्म है। और नीति आयोग के आपके सीईओ कौन है? तो अमिताभ कांत। उपाध्यक्ष कौन है? डॉक्टर राजीव कुमार। और जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? तो वह है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, क्योंकि जो भी प्रधानमंत्री होता है वो पदेन अध्यक्ष होता है नीति आयोग का। और ईडी भी हमने आपको बताया था इसके निदेशक कौन बनाए गए एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट डायरेक्टरेट के, यानी प्रवर्तन निदेशालय के, तो संजय मिश्रा, ठीक है। और ये हाल ही में इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार किसने जीता है? तो ये जो सही ऑप्शन है वो है आपका ऑप्शन डी सी एस ई, ठीक है, यानी centre for science and environment, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट तो दोस्तों हाल ही में रणजी ट्रॉफी में 11,000 रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? और ये आंसर बताना है आपको, ठीक है। हाल ही में रणजी में 11,000 रन बनाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? मयंक अग्रवाल बने हैं, श्रेयस अय्यर बने हैं, वसीम जाफर बने हैं या गौतम गंभीर बने हैं। तो एक हिंट आपको दे देता हूँ कि विदर्भ की टीम से खेलते हैं वो, ठीक है, विदर्भ की टीम से खेलते हैं। और हाल ही में रणजी ट्रॉफी में 11,000 रन बनाने वाले पहले भारतीय ये बने हैं, ठीक है। तो IMPORTANT टर्म है, पूछा जा सकता है। तो आज हम लेसन्स को यहीं ख़त्म कर सक करते हैं, इस वीडियो को आज हम यहीं ख़त्म करते हैं। उम्मीद है आप इसका आंसर भी देंगे, आप वीडियो को लाइक भी करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेक्शन में कुछ और क्वेश्चंस के साथ एक नई वीडियो में current affairs की, जो कि सुबह आपको मिलती है। Thank you so much.